दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पे। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ 3 phase AC wiring. ये 3 phase सुन के बहुत लोग परेशान हो जाते हैं कि 3 phase यानी बहुत बड़ी एसी है और कैसे काम करेंगे, बहुत सारा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जो लोग सीनियर होता है वो लोग जूनियर लोग का सपोर्ट नहीं करता है। इसके वजह से थोड़ा सा जो लोग हमारे छोटे टेक्नीशियन लोग हैं वो लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि 3 phase का कैसे काम करें, कितना डिफ़िकल्ट काम है, बहुत परेशानी वाला काम है। तो थोड़ा बड़ा है लेकिन आप बिल्कुल इजी है, सिंगल फेज से बहुत ही इजी है और आप आसानी से इसको सीख सकते हैं। आप इसको बहुत ही आसानी से सीख सकते हैं, कुछ ज़्यादा बड़ा नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है और इस चीज़ को समझना है कि जो हमारा 3 phase होता है उसकी वायरिंग कैसे करते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट बना रखे हैं, जो मेन मेन टॉपिक होता है वो मैंने यहाँ पे बना रखे हैं। और भी आगे आपको बताऊंगा कि कुछ मशीनें ऐसी होती हैं जो पीसीबी से चलती हैं, उनके अंदर सिस्टम क्या होता है, मतलब वो लोग फॉलो क्या करते हैं। अगर 3 phase AC है तो वो पावर को कैसे फॉलो करती है, कैसे आगे पास करती है, कैसे कंप्रेसर में कनेक्शन करें, मोटर में कनेक्शन करें, पूरा इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो वीडियो पूरा ध्यान से देखिए। और यहाँ आप देख सकते हैं L1 मैंने लिखा है, L2 लिखा है, L3 लिखा है। तो ये तीनों क्या है, ये हमारा फेस हो गया, यानी RYB आपने जाना होगा कि हमारा जो फेस होता है RYB होता है, R Y और ये B, हमारे ये तीन फेस होते हैं जिनको हम रेड, येलो और ब्लू बोलते हैं। ये हमारे तीन फेस होते हैं जिनसे हमारी ये एसियाँ 3 phase की एसी की वायरिंग होती है, आपने देखा भी होगा। तो मैं आपको कुछ बता दूं कि 3 phase की जो वायरिंग होती है बहुत ही सिंपल है। 3 phase की एसी की वायरिंग में कहीं भी आप जाएंगे तो जो कंप्रेसर होगा वो 3 phase का ही होगा। जो 3 phase की जो एसी होती है वो 3 phase का ही कंप्रेसर होता है, तो उसके अंदर हमारा RYB connect होता है। लेकिन ये कहाँ कनेक्ट करना है, जैसे कि हमारा UVW होता है, जैसे हमारा सिंगल फेज की एसी में कॉमन रनिंग स्टार्टिंग होता है, वहीं हमारे 3 phase में UVW होता है। इस तरह का पॉइंट बना होता है, उसके अंदर हमारा कंप्रेसर का कनेक्शन होता है। तो आगे मैं आपको बताऊंगा उसका कनेक्शन कैसे करना है। उसके पहले मैं आपको कुछ बता दूं। और एक चीज़ और होता है यहाँ पे LP HP switch. दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक, अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक करें और चैनल पर नए आए सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को जरूर फॉलो करें। और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता दूँ LP HP का मतलब क्या होता है। LP का मतलब होता है लो प्रेशर और HP का मतलब होता है हाई प्रेशर। तो 3 phase की AC में ना ज़्यादा ये सिस्टम जो है ये लगे होते हैं और उनमें कई सारे सेंसर भी लगे होते हैं जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा।
तो मैं आपको 3 phase की वायरिंग बता दूं कि फ्रेंड, जो हमारा कॉन्टेक्टर होता है उसके अंदर RYB यानी रेड येलो ब्लू, ये तीन वायर हमारे कनेक्ट होते हैं। MCB box से आते हैं, यानी MCB box से और फिर RCCB box से, मतलब जो भी सेफ्टी डिवाइस होते हैं वहाँ से हमारे कॉन्टेक्टर में डायरेक्ट जाते हैं, मतलब इनपुट में। वहाँ पे हमारा क्या होता है, ये तीनों फेस रुके होते हैं। उसके बाद जब हमारा नीचे का जो हमारा मशीन है उसमें हमारा जो फेस होता है, किन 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 एसीओ में हमारा जो एसी है उसके अंदर इस तरह से बना होता है। मैं आपको बता देता हूँ डिटेल्स में। L1, L2, L3 और ये न्यूट्रल। तो ये हमारा MCB अगर बॉक्स है तो यहाँ से हमारा ये तीनों फेस इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा, L1, L2 और L3 और ये हमारा न्यूट्रल। जस्ट इसके बाजू में ही एक और पैनल बना होता है, कनेक्टर बना होता है, जिसके अंदर हमारा लाइन, न्यूट्रल और कॉमन लिखा होता है। तो इसके अंदर क्या होता है कि यहाँ पे हमारा कोई सा भी एक फेस आपने देखा होगा कनेक्टर के जस्ट ऊपर से इस तरह से मूविंग होता रहता है, लेकिन बीच में यहीं पे एक फ्यूज लगा होता है सेफ्टी डिवाइस की। तो यहाँ से हमारा जो फेस है वो डायरेक्ट हमारे नीचे मशीन में चला जाता है और न्यूट्रल भी हमारा ये ऊपर से जाता है, लेकिन आपको समझ में आए इसके लिए मैंने नीचे से कर दिया। और ये कॉमन जो है वो रुका होता है, ये कॉमन जो है वो नीचे से हमारे नीचे वाली मशीन से आता है, यानी हमारा 3 phase यहाँ से चला गया और न्यूट्रल भी चला गया। और एक बॉडी अर्थ का होता है निशान, तो वो भी बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़रूरी होता है, सेफ्टी डिवाइस का काम है। बॉडी अर्थ आपको लगाना चाहिए, इन फ्यूचर अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो आपका MCB बंद हो जाता है। तो यानी इसका मतलब यहाँ से हमारा फेस एक चला गया, न्यूट्रल चला गया, तो ये हमारा मशीन में चला गया। किन्हीं किन्हीं मशीनों में जो हमारा इंडोर यूनिट होता है, electrical की बात कर रहा हूँ, 3 phase की होती है मोटर और किन्हीं किन्हीं में सिंगल फेज की होती है। तो इस वीडियो में हम लोग सिंगल फेज की बात बताते हैं कि देख सकते हो यहाँ पे हमारा एक फेज चला गया और एक न्यूट्रल चला गया, तो जिससे हमारा ये मशीन नीचे का ऑन हो गया। और जब हमने टेम्परेचर सेट किए रहते हैं वो टेम्परेचर पे हमारा मशीन जब टेम्परेचर बढ़ जाता है, फिर हमारा टेम्परेचर जब हमारा बढ़ता है रूम का, उस समय हमारा एसी का जो थर्मोस्टेट यानी हमारा जो सेंसर है वो काम करता है और नीचे से पावर छोड़ता है। और ये पावर हमारे जाके यहाँ पे जो 3 phase का कॉन्टेक्टर लगा होता है इस तरह से, वहाँ पे लिखा होता है A1 और A2। तो वहाँ पे ये हमारा डायरेक्ट A1 में चला जाता है। और ये A2 जो बना है यहीं पे एक छोटा सा डिवाइस लगा होता है हमारा, ट्रांसफार्मर। किन्हीं किन्हीं डिवाइस में ट्रांसफार्मर लगा होता है, जैसे कि कोई कॉन्टेक्टर होता है 24 वोल्ट का होता है और कोई कॉन्टेक्टर होता है 220 वोल्ट का। तो इस वीडियो में हम लोग 220 का ही बात करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 24 वोल्ट का कैसे कनेक्शन करते हैं। तो ये हमारा यहाँ पर A1 चला गया, यानी नीचे से हमारा जब थर्मोस्टेट ऑन हुआ, सेंसर जब हमारा रूम टेम्परेचर गर्म हुआ, रूम गर्म हुआ तो हमारा सेंसर ने काम करना चालू किया और नीचे से पावर गया इंडोर से, और ये डायरेक्ट हमारा कॉन्टेक्टर में A1 में चला गया और ये A1 में चला गया। और यहीं से हमारा न्यूट्रल किसी भी एक कनेक्टर से यहाँ से न्यूट्रल हमारा, ये हमारा न्यूट्रल चला गया, जिससे ये हमारा कॉन्टेक्टर जो होता है बीच का आपने देखा होगा एक पॉइंट होता है, ये दब जाता है। और ये जब दब जाता है फिर हमारा यहाँ पे L1, L2 और L3 जो कि ये हमारे तीनों वायरिंग यहाँ पे कनेक्ट होते हैं। और यहीं पे हमारा, यहीं से हमारी ये R, Y और B, ये तीनों वायरें जो हमारे कंप्रेसर में, जिसको हम लोग U, V और ये W भी बोल सकते हैं, इन तीनों वायरों में कनेक्ट हो जाती है, जिससे हमारा ये कंप्रेसर ऑन हो जाता है। लेकिन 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 ये तो मैंने एक शॉर्ट तरीके से आपको बताया, लेकिन इसके अंदर एक चीज़ और है आपको गौर करने वाली है। अभी मैं आपको जो सेफ्टी डिवाइस होता है वो किस तरह से लगा होता है, ये तो मैंने आपको वायरिंग बताया, लेकिन बीच की जो वायरिंग है वो भी आपको देखना है कि वो वायरिंग कैसी है। वीडियो को लाइक नहीं किया है दोस्तों तो लाइक ज़रूर करें, बहुत अच्छा लगता है आप लोग लाइक करते हैं और कमेंट करते हैं। तो नीचे से जब हमारा ये कॉमन वायर जब नीचे से हमारी पावर सप्लाई हमारा इंडोर को आता है, फिर ये हमारा LP switch में जाता है। आपने देखा होगा बड़ी मशीनों में जाएंगे तो डिस्चार्ज लाइन और सेक्शन लाइन में एक वाल लगे होते हैं छोटे छोटे, जिनमें दो वायर निकले होते हैं सेम कलर के। अगर LP में है तो सेम कलर के दो वायर निकलेंगे, HP में है तो सेम कलर के दो वायर निकलेंगे, दोनों अलग अलग नहीं होते, दोनों एक ही कलर के होते हैं। तो यहाँ से हमारे LP में जाता है, यहाँ से कनेक्टर लगा होता है जिससे इजी ये चला जाता है, और यहीं से हमारा वायर HP में चला जाता है। HP में जाके फिर हमारा ये कॉन्टेक्टर जो होता है हमारा A1 में चला जाता है। और A2 का तो मैंने आपको बताया था कि न्यूट्रल वो नीचे से कॉन्टेक्टर से यानी कनेक्टर से यहाँ से न्यूट्रल चले जाता है, जिससे हमारे ये सिस्टम ऑन हो जाता है। लेकिन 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 उन सिस्टमों में, कुछ मशीनों में अलग अलग कंपनी का अलग अलग सेफ्टी डिवाइस होता है। ये आपको समझ में आ गया होगा। कॉमन वायर यहाँ से हमारा इंडोर से आया, LP में गया, फिर HP में गया, फिर हमारा A1 में गया और न्यूट्रल से हमको यहाँ मिल गया। जब ये दोनों वर्क करेंगे तो हमारा कॉन्टेक्टर आगे पावर सप्लाई पास करेगा, जिससे हमारा कंप्रेसर और जो फैन मोटर है कंडेंसर का वो चालू होता है।
लेकिन यहाँ पे कुछ सिस्टम जो LPHP है, मैं इसके बारे में थोड़ा आपको बता देता हूँ। LP का मतलब होता है कि जब हमारा गैस अगर लो हो जाता है, यानी गैस लीकेज, यानी इन फ्यूचर कुछ प्रॉब्लम हो जाता है गैस में, यानी लो हो जाता है, तो हमारा मशीन जो है वो ऑन नहीं होता है। और HP का मतलब ये होता है कि कंडेंसर ज़्यादा गंदा है, मशीन में हाई प्रेशर बढ़ गया, या तो डबल ब्लोअर है, डबल फैन है कंडेंसर, उसमें एक फ़ैन ख़राब हो गया तो ये हमारा कंप्रेसर थोड़ा टाइम चलता है, फिर गर्म होकर बंद हो जाता है। यानी कंडेंसर कंप्रेसर पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है और वो HP बढ़ता है, यानी हाई प्रेशर बढ़ता है, इसकी वजह से हमारा ये कॉन्ट्रैक्टर ऑन नहीं होता है। तो इस तरह से ये काम करता है। मैंने आपको LPHP के स्विच के बारे में बता दिया है। और कुछ मशीनों में आपने देखा भी होगा एक रिले लगा होता है, 1 2 3 4 5 6, ऐसे 6 पॉइंट के रिले होते हैं और ये डायरेक्ट हमारे कॉन्टेक्टर से सप्लाई इसके अंदर से जाते हैं। इसकी वायरिंग डिटेल्स में मैं आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो उसमें क्या होता है कि जब हमारा नीचे से जब हमारा ये कॉमन जाता है ना, तो ये हमारा इधर भी जाता है और यहीं से हमारा इसमें भी चला जाता है, और इसके अंदर न्यूट्रल जो है यहाँ से यहाँ चला जाता है, और न्यूट्रल हमारा न्यूट्रल यहाँ से इसको चला जाता है। तो यानी जब ये रिले जो हमारा मशीन कभी बंद 1 से 2 बार बंद होता है तो ये रिले क्या होता है ना, ऑफ हो जाता है। और जब ऑफ हो जाता है तो मशीन पूरा शट डाउन हो जाता है, बंद हो जाता है। ये हमारा एक सेफ्टी डिवाइस है जिससे कि हमारा कंप्रेसर बार बार चालू नहीं होता है, बंद नहीं होता है। जैसे चालू बंद होएगा तो हमारा कंप्रेसर ख़राब हो जाएगा, कॉन्टेक्टर ख़राब हो जाएगा, बहुत कुछ हो सकता है। तो ये रिले जो लगने की वजह से 6 पिन रिले वाला, तो ये हमारे मशीन को पूरा बंद कर देता है। फिर हम इसको जब ऑफ करके ऑन करेंगे तो ये वापस से नॉर्मल हो जाता है। ये भी बहुत बेहतरीन है। और एक डिवाइस और लगा होता है 3 phase में, अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो कमेंट कीजिएगा, डिटेल्स में बता दूंगा मैं। लेकिन इस वीडियो में मैं 3 phase की जो वायरिंग है मोटे मोटे में कैसा सिस्टम होता है वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ताकि आपको अच्छा समझ में आ जाए, क्योंकि सीनियर लोग होते हैं बताते नहीं हैं प्रॉपर। तो वीडियो देखिए, मैं आपका दोस्त MG technical support आपका हमेशा साथ करूँगा। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करना। कुछ डिवाइसों में आपने देखा होगा PCB board लगे होते हैं, वहाँ पे आदमी लोग बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, यार ये 3 phase में PCB लग गया है, कैसे करना है, क्या करना है। तो कुछ नहीं होता है, आपको ध्यान देना होता है। इनके अंदर भी जो हमारे डिस्चार्ज पाइप होते हैं कंप्रेसर के, जो डिस्चार्ज लाइन है, सेक्शन लाइन है, यहाँ से सेंसर जाके लगे होते हैं, यहाँ से और ये पीसीबी में हमारा कॉमन वायर जो नीचे कॉमन, सब खेल कॉमन का ही है। यहाँ से कॉमन वायर को यहाँ से फिर ये आउटपुट होकर यहाँ पे A1 में चले जाता है, कुन डिवाइस में ऐसा होता है। और इसी में से ना आपका LP में चला जाएगा, यहीं से HP, यानी हमारा पूरा ये पीसीबी पूरा कंट्रोल करता है इस सिस्टम को, पूरा सिस्टम का ये कंट्रोल करता है। यहीं पे फ्यूज भी लगा हुआ आपने देखा होगा। ये बहुत सारी एसीओ में ऐसा लगा होता है, मॉडर्न एसीओ है जो कंपनियां अपनी थोड़ा सा मॉडर्न चेंजिंग करके बनाती है। नॉर्मल एसीओ में तो सीधा सीधा वायरिंग होता है LPHP का, जैसे मैंने पहले बताया था आपको। बाकी कुछ एसीओ में ऐसा सिस्टम होता है, आपको समझ में आया। जैसे कॉमन वायर यहाँ से हमारा नीचे से इंडोर से चला गया, जो हमारा कॉमन वायर पीसीबी में गया। और इस पीसीबी को भी अलग से जो हमारा यहाँ से जो फेस और न्यूट्रल गया है ना, ये हमारा फेस न्यूट्रल उसमें भी जाता है, ये काम करता है, तब ये पीसीबी ऑन होता है। और इस पीसीबी को चलाने के लिए यहाँ पे एक ट्रांसफार्मर होता है जो कि 24 वोल्ट का होता है, तो इसमें दोनों जाता है, ये सर्किट में बना होता है। जब ये हमारा फेस न्यूट्रल तो यहीं से हमारा बाईपास 220 वोल्ट यहाँ चला जाता है, यहीं से 24 वोल्ट यहाँ पे चलाता है। ये पीसीबी अपने आप वर्क कर देती है। ये अंदर का ही पूरा कनेक्शन है, सर्किट है। अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो मेरे को मैसेज कमेंट कीजिएगा, पूरा सहायता करूँगा, पूरा हेल्प करूँगा, एक एक चीज़ को बहुत बारीकी से बताऊँगा दोस्तों। आप लोग बस मेरा सपोर्ट करो, लाइक करो, कमेंट करो, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं हर एक चीज़ को आपको बताऊँगा ताकि आपको हर चीज़ सीखने को आसानी से मिले। जैसे मैंने जिस तरह से ये बताया है, आपको ज़रूर कुछ 3 phase के वायरिंग पे समझ में आ गया होगा। और जब आप काम करेंगे तो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा कि MG technical support के वीडियो देखने के बाद हमको थोड़ा सा नॉलेज तो ज़रूर मिला होगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और हमारे चैनल को फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और कमेंट बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए टॉपिक के साथ। Thank you for watching, bye.